प्रभू इश्व मसीग के मधुर नाम में आप सबों को फिर से नमस्कार जैमसी की ब्लेस फेलोशिप चर्च गुजरात की दूसरे रात की मिटिंग में आज में फिर से आप सबों से जूम मिटिंग के माधियम एस वेलस फेस्बुक के द्वारा आपके घरों तक प्रभू का संदेश पहुचाने जा रहा हूँ प्रभू के दास पास्टर सुनिल गामित और उनके परिवार और ब्लेस फेलोशिप चर्च को धनवाद जिन्होंने मुझे आज फिर से इस मिटिंग के लिए अमंतरित किया और समय दिया है मेरे मितर भाई सामिल गामित का धनवाद जिन्होंने मुझे इस फेलोशिप चर्च के द्वारा कनेक्शन दिलवाया जिस भाई ने भाई सामिल ने जो वर्शिप लीट किया उनको उनकी टीम को धन्यबाद आज अच्छे मदुर गीत के द्वारा हमने परमेश्वर किया राधना की आज फिर से प्रभू के महांदास पास्टर वी अबराम उनकी प्रेपतनी सिस्टर एलिस सिकंदरबाद से फिर उनने जो बहमूल समय मुझे प्रोसान देने के लिए और इस मिटिंग में जो सामिल हुए है उसके लिए मैं उनको शुक्र गजारी से धन्यबाद देना चाहता हूं मेरी बेहन मेरी जेम्स उनके परिवार के सार्ड डालस युससे से जुड़ू ही है प्रभून को आशिज मेरे कंप्यूटर के नेट प्राव्लम के कारण आज मैं आइफोन के द्वारा आपसे जुड़ा हूं इसलिए सब लोगों का नाम मैं इसमें देख नहीं सकता और ना जान सकता हूंगी कौन-कौन जुड़े हैं पर जितने भाई-बहन जितने प्रभू के दास कुजरात के विबिन जगयों से विबिन प्रांतों से भारत के विबिन शेहरों से विद्योशों से जुड़े हूए हैं आप सबों को बहुत-बहुत धन्यबाद प्रभू में नमस्कार लिमिटेशन के कारण यदि आप जूम मिटिंग में जॉइन नहीं कर पा रहे हैं तो फेस्बुक के द्वारा आप इसमें जरूर सामिल होएं और आप यह वचन जो रिकार्ड हो रहा है इसको मिटिंग के बाद दूसरों तक शेयर करें परमेश्च्वर का वचन पूरे भारत में पूरे विश्च में फैलने पाए जैसे मैंने कल का था परमेश्च्वर ने मुझे एक इश्वास है प्रभू अपनी आत्मा के द्वारा आज हमारे मद में एक महान काम को करने जा रहा है प्रभू महाने कल रात्री में हमने देखा आज का परमेश्वर वरतमान का परमेश्वर और उसी शीर्शक में आगे बढ़ते हुए दूसरा संदेश मैं आज रात को आप पुचाना चाहता हूं बड़े भैवक्ति के साथ प्रात्मा के साथ ध्यान से आप परमेश्वर के वचन को सुनिए गया वचन के लिए हम खोलेंगे यरिमिया की पुष्टक उसका बदीसवा आयत बदीसवा ध्याय उसकी सोलवी आयत उसके बाद छबीसवी आयत बुक माया चाप्र 32 वर्स 17 एंदन वर्स 27 यरिमिया बदीस उसकी सत्रवी आयत उसके बाद उसकी सत्ताइसवी आयत सत्रवी आत में ऐसे लिखा है ए प्रभु यावा तुने बड़ी सामर्थ और बड़ाई हुई भुज़ा से अकाश और पृत्वी को बनाया है तेरे लिए कोई काम कठिन नहीं, तेरे लिए कोई काम कठीन नहीं, there is nothing impossible or too hard for you, तैरे लिए कोई काम कठीन नहीं, मैं सब जातियों का पर्मेश्य काम कठीन नहीं, पर्मेश्य क्रिए काम केता है, जरंविया से, I am the Lord God of all mankind, Mankind is there anything too hard for me यही वचन परमेश्वर ने मुसा से कहा हम जानते हैं मुसा जब बड़ी भीड को लेके खड़ाता यौवा का वचन उसके पास आया गिंती वुक अब नंबर्स 1123 गिंती ग्यारावस की 23 वुक अब नंबर्स 1123 यौवा ने मुसा से कहा क्या यौवा का हाथ छोटा हो गया है अब तू देखेगा कि मेरा वच्चन जो मैंने तुझ से कहा है वह पूरा होता है कि नहीं यह सर्या उन्सट उसकी पहली आयद आईजिया 59-1 सुनो यौवा का हाथ ऐसा छोटा नहीं हो गया कि वो धार ना कर सेगे और ना उसके कान ऐसे भारी हो गए कि विस सुन को संभव में परनित करने वाला परमेश्वर ज्यान से सुनिए असंभव को संभव में बदलने वाला हमारा जीवित परमेश्वर God who turns the impossible into possible कई बार हम परमेश्वर को जो की असीमित परमेश्वर है उसको सीमित करने की कोशिस करते हैं अपने परमेश्वर को सीमित ना करे do not लिमिट यूर गाड इस महान परमेश्चर को एक बॉक्स के अंदर बंद करने की कोशिश ना करें दू नाट ट्राइट टू पूट यूर ग्रेट इन माइटी गाड इन ए बाक्स आपका परमेश्चर कितना बड़ा है हाओ बिग इस यूर गाड यह बात आपको जानना है हम जानते हैं हमारा परमेश्चर असीमित उसकी योजना कितनी अपरमपार है उसने इस पूरे भ्रह्मान पूरे यूनिवर्स को अपने शब्दों के दुवारा बनाया पर जब मनुषρχ के निर्मान का समय आया परमेश्वर वचेन उत्पत्ति में कहता है उसने अपने हाथों से अपनी स्वरूप और अपनी समानता से आपको और मुश को बनाया हम उसकी हाथी कला उसकी हाथ किस रिष्ष्ठी है? इतना मान परमेश्वर? यह परमेश्वर को सीमित करने की लोग कोशिश करते हैं. आप सोचते हैं कि सहद परमेश्वर गुझराद के लिए है, या अंदरा के लिए है, या मेरे के लिए है, पर मेरा ओर आपका परमेश्वर, he is omnipresent and he is omnipotent मेरा परमेशर और आपका परमेशर जो आज मेरे द्वारा अमेरिका से आपसे बात कर रहा है वही सर्वापी परमेशर आज गुजरात के प्रांद में आपके गाउं में आपके शहर में आए प्रणे प्रदेश में अमेरिका के विमिन फ्रांतों में और दुनिया के कोने कोने में जितने लोग जुड़े हैं और जो बाद में जुड़ेंगे उन सब के लिए यह परमेशर ओमनी प्रसंट सर्वियापी His OmnichRIante सर्वज्यानी and His Omnipotent ॲसक्तिमान डू नॉट लिमिट गॉड्स पावर परमेश्वर की सामर्थ को सीमित ना करें डू नॉट लिमिट गॉड्स प्रोविजन परमेश्वर के प्रभंध को सीमित ना करें डू नॉट लिमिट गॉड्स प्रोटेक्शन परमेश्वर की सुरक्षा को सीमित ना करें Do Not Limit God's Purpose and Plan परमेश्वर की योजना और उदेश को आप सीमित ना करें परमेश्वर के समय जिस समय में वो काम को करना चाता है अपनी योजना को फून करना चाता है उसको आप सीमा के बंदन में आपके घड़ी समय के अनुसार ना रखें प्रभू आज आपके और मेरे जीवन में महान काम करना चाहता है। यर्मिया 33 उसकी दूसरी और तीसरी आयत जरमाया 33, 1, 2, 3 वहां पर ऐसे लिखा है यहवा जो पृत्वी का रचने वाला जो इसको स्तिर करता है उसका नाम यहवा है वो यह कहता है क्या कहता है 33 मुझसे प् बड़ी और कठिन बाते बताऊंगा जिने तू अभी नहीं समझता प्रभू यहवा कहता है मैं पृत्वी का रचने करने वाला मैंने पृत्वी को बनाया मैंने तुछ को बनाया मैं तेरी प्रात्मा को सुनूंगा यदि तू मुझसे प्रात्मा करेगा आज समय आ गया है विस्वासी भाई बेनो प्रभू के दासों और दासियों आप चाहे किस भी संकट से कुचर रहे हो आप प्रभू को पुकारे प्रभू कहता है मुझसे प्रात्मा कर मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी और कठिन बाते बताऊंगा जिने तू नहीं समझता कई बात हमारे समझ नहीं सकते हमारी बुद्धी की सीमा के बाहर है तो कि मेरा परमेशर असीवित सर्व ग्यानी सर्व यापी और सर्व सक्तिमान है और वहीं परमेशर कहता है मैं तेरी सारी असंभाव बातों को आज संभाव में परनित बदनने जा रहा हूं I'm going to turn every possible into possible आपके लिए आपके काम के लिए आपके समाज के लिए आपके देश के लिए और आपकी कलीसिया चर्श के लिए कई चीजे हमारी सीमा के बहार हैं कई बाते हमारे लिए बड़ी कठिन हैं हम नहीं सबस्ते हम इसके उपर कैसे प्रबल और सफलता और विजय को प्राप्त कर सकते हैं अप अपनी बुद्धी से अपनी शक्ती से हम इस काम को नहीं कर सकते मनुस जो आज चंद्रमा और विविन ग्रहों पर पहुंच गया है उसकी सीमा है everything is limited यह इस बात में कोई शंका नहीं आज विज्ञान ने कितनी प्रगरती की आप आपके घर में बैठ कर मुझे अमेरिका में देख सकते हैं मैं आपको देख सकता हूँ आप मेरी आवाज को सुन सकते हैं मैं आपकी आवाज को सुन सकता हूँ एक सेकेंड के अंदर यह वाणी पूरे विश्ञ में आज पहुंच रही है इतनी विज्ञान ने प्रगरती की है पर इसके बावजूद भी मनुष सीमित है सीमित है विज्ञान की प्रगति करने के बाव जूद भी इतनी उन्नती करने के बाद भी जब कोवीड आया पूरे विश्व ने उसके सामने घुटना टेक दिया कोवीड की जो समस्या ना सिर्व भारत में पर पूरे विश्व में एक-एक देशों में ये समस्या आखड़ी हुई लोगों को नहीं मालम था क्या करें वैक्सीन बनी तीन है फार्मसिटिकल कंपनी ने वैक्सीन को निकाला पर उसके बावजिद भी ये वैरियंट ये जो वा ज्यानी को नहीं मालम हम कितने इसमें सफल हुए या कितने सफल रहेंगे ये एक सीमा के अंदर है परमेश्वर कहता है मेरे लिए कोई काम कटके नहीं there is nothing impossible with me and the God who created मैंने पूरे दुनिया पूरे भ्रह्मान की रश्ना की और मैंने तुझे अपने स्वन के हाथों से अपने साथ मैं लिए बनाया हैं परमेश्व Wisconsin हमें क्यों बनाया इतने हजारों लाखो की संके में जो सुरद हूथ जो परमेश्वन आप और मेरी रष्ण हें क्योंकि वह मुझ से और आपसे प्रेम करता है उसने इसलिए हमको उसकी समांता में बनाया कि हम उसकी संतान उसकी मेरी महिमा करे इस बात को आप तभी ना भूले कि हम परमेश्वर के द्वारा इसलिए स्रीजी गए हैं कि हम उसकी महिमा करे अपने जीवनों के द्वारा अपने कामों के द्वारा अपने परिवार के द्वारा अपनी कलीसिया के द्वारा प्रती दिन प्रती शण हम कितना महान है और वही प्रभू आज मुझे और आप से कहता है मैं तेरे सारे कठिन कामों को मैं सारी असंभाव बातों को आज संभाव करने जा रहा हूं जिन बातों को तू नहीं समझता जो बात तेरे लिए कठिन है मेरा हाथ छोटा नहीं हो गया कि मैं तुझे बचाना और मेरे कान बहारी ने हो गए कि मैं तेरी सुनना सकू इसमी प्रभु यह होगा कहते है मुझसे मांग, मुझसे प्रात्याकर, मुझसे प्रात्याकर, मैं तेरी सुनकर तुझे बड़ी और कठें बाते बताऊँगा जिने तु अभी नहीं समझता परमेश्वर के लिए कोई बात असंभाव नहीं विज्ञान के लिए संभाव है साइंस के लिए संभाव है मेडिकल साइंस के लिए संभाव है पर मैं आप से इस बात की घुशना करना चाहता हूँ खुशकबरी मेरा परमेशर जिसने पूरे विश को बनाया पूरे अकास मंडल को बनाया पूरे जीव जन्तुओं को बनाया और विशकोर आपको बनाया वो कहता है मेरे लिए कोई काम कठिन नहीं आपके सामने कई कठिन समस्या होंगी आपके सामने कई प्राब्लम्स होंगे आप नहीं जानते हैं आपको क्या करना है और कैसे इनको पर विजय पाना है प्रभू कहता है तेरे लिए कटिन है पर मेरे लिए कटिन नहीं तेरे लिए असंभाव है पर मेरे लिए असंभाव नहीं मैं सब कुछ तेरे लिए असंभाव करने जाता हूं यह महान परमेश्वर आपके और मेरे लिए आठ महान आश्रकर्म करता है यर्मिया 33 में हम देखते हैं उसकी आठवी आए से लेकर आगे तक हम दाध ध्यान करेंगे जरमाया चाप्टर 33 वर्स 8 डाउन प्रभू कहता है मैं तेरे लिए आठ महान आश्रकर्म काम करने जा रहा हूं जो तू अपने आप नहीं कर सकता कोई तेरी साहता नहीं कर सकता पर मैं तेरे लिए करूंगा पहली बात प्रभू हमें हमारे अधर्म और पाप से छुटकारा मुक्ति देगा फर्स दिंग गौड विल फर्गी वस फ्रम अवर इनिकुटी एंड सिंस जरमाया 33 यर्मिया तैंटीज उसकी आठ मिया में परमेशर यहवा क्या कहता है मैं उनको उनके सारे अधर्म और पाप के काम से शुद करूंगा जो उन्होंने मेरे वुरूत किये है और उन्होंने जितने अधर्म और अपराद के काम मेरे वुरूत किये उन्हों सब को मैं च्छमा करूंगा 32 कहता है उन्होंने मुझसे मुझसे मूँ फेर लिया उन्होंने अपनी पीट मेरे और की और में मिस से दूर हो गए वे सारे पाप में अधर्म में फज गए इसलिए मैं अपना को उजाल कर दूँगा मैं वहाँ पर एक सुनसान देश को बनाऊंगा और लोग मेरे लिए खोज करेंगे और वही परमेश्वर जब 33 में अध्याय में आता है वो कहता है आठवी आयत में मैं तेरे सारे अधर्म और पाप से तुझे शुटकारा दूँगा आप कहेंगे मै मैं तो धर्मी हूँ मैं चर जाता हूँ मैं मस्जिद जाता हूँ मैं मंदर जाता हूँ मैं गुर्दवारा जाता हूँ मैं प्रातना करता हूँ धार्मेक पुस्तक को पढ़ता हूँ धार्मेक स्तल मैं जाता हूँ दान दशना देता हूँ गरीबों की सायता करता हूँ वो आपको आपके पाप से छुटकारा नहीं दे सकता, वो आपको आपके अधर्म से नहीं छुड़ा सकता, सिर्फ एक ही वेक्ति जिसने अपना लहू आपके लिए और मेरे लिए कलवरी क्रूस पर भाया, वो ही आपको आपके पाप से छुटकारा दे सकता है, प्रभुईशिर मसी स्वार की महीमा कर छोड़कर इस पृत्वी पर क्युंम आया क्यूं आया वो इस दुनिया में रहकर साड़े तीन साल तक महान काम करने के बाद कल वरी क्रूस पर आपके पापोς को लेकर मेरे पापो को लेकर क्यों चढ़ गया उसने अपने सरीर की आखरी बूंद आपके लिए और मेरे लिए क्यूब आया कि हमें पापों से छुटकारा मिले हमको मुक्ती मिले हमको नजात मिले हमको वापे से परमेश्वर से मिलाए क्रूस जो है हमको परमेश्वर पिता से मिलाता है Cross is the one which connects us back to God दुनिया की कोई ताकत हमको परमेश्वर से मिला नहीं सकती थी ये परमेश्वर का कितना महान परेम है जिसने हमको उस से मिलाया उसकी संगती में लेकर आया और आज हम प्रभू से जुड़े हुए है मेरा प्रभू कितना महान है प्रभू कहता है मैं तेरे सब पाप अधन को दूर करूँगा परमेश्वर के वचन रोमियों की पत्री में लिखा है सबने पाप किया और परमेश्वर की महिमा से रहित है एब्रीवन हैस कमिटेड सिन और केम शोट अफ ग्लोरी अफ गाड आप कहेंगे मैं कितना धर्मी हूँ कोई धर्मी नहीं हमारे धर्म के काम गंदे कपड़ों गंदे चितरों के समान है आप कितना भी धर्मी काम करें वो आपको मुक्ती निजात नहीं देगी नहीं देगी उसके लिए आपको परभू इश्व मसी का लई की जरूत है परभू के वच्चऺे लिखा है जिदि हम अपने पापो का जो wrap तरह कार करें उसका लई हमें शुद करेगा उसका लई हमें शुद करेगा आज मुद्ध और आपको उसके लहू की शुद्धी करण की आफशक्ता है आज मुझे और आपको नया नजात नई मुक्ती की आफशक्ता है बिना मुक्ती नजात पाए आप स्वर्ग में नहीं जा सकते आपका धंदौलत आपकी ताकत आपकी महिमा आपको स्वर्ग लेकर नहीं जाएगी कई लोग सो और पुचाएंगे नहीं परमेश्चर के बचन में लिखा है रिच में डाइड लाजरस डाइड धनवान वेक्ती मरा और लाजरस जो गरी तो वो भी मरा लाजरस अबरहाम की गोद में स्वर्ग में पहुंचा धनवान का गया नरक में नरक में बैठकर वो कहता है यह पिता इ नहां से पृत्फी पर भीड़ ने geçe हैं लिए मरने बाद सोचने से कोई यह बादा नहीं आज उद्हार का दिन है आज नजात का दिन है यह मुक्ति का दिन है उस मुक्ति को आपको और मुषको आजई पाना है कल नहीं प्रभु और आपको प्रेम से बुला रहा है आपका नाम प्रेम मसी होगा, आपका नाम शांती बहन होगा, आपका नाम सामयल होगा, जेकाब होगा अब्रहाम होगा, आपके मसी नाम से आप मसी नहीं बनते, मसी परिवार में जन्मेने से आप मसी नहीं बनते, मसी कलीसिया चर्च में जाने से आप मसी नहीं बनते, आप मसी नहीं बनते मेरे संदेश का प्रतम बिन्दू को न भूले असम्भा कों असम्भा में बनाने वाला प्रमेश्वर स्वयमे करता है मैं उनके कठिन और प्रूर हिर्दे को अशुद हिर्दे को निकाल कर उनके एक शुद मन एक शुद हिर्दे एक शुद आत्मा दूंगा एक नया हिर्दे एक नहीं आत्मा एक नया मन आज हम प्रभू से प्राप्त करें असंभा को संभा में परिवर्तन करने वाला देख मैं इस नगर का इलाज करके इसके निवासियों को चंगा करूंगा दूसरी बात वो हमको चंगा ही देगा अबर गॉड वांस टू हील अस कई बीमारी के उपर मेडिकल साइंस ने विजय पाई पर आज भी कई ऐसी बीमारी हैं जिससे पर जो बीमारी है आपके शरीन में जो जखली हुई है उससे छुड़कारा पाने के लिए परमेश्व करता है देख मैं इस नगर का और इस नगर में रहने वाले निवासियों को चंगा करूँगा गुजरात प्रांत के सारे विश्वासी भाई बहन और जो लोग विश्वासी नहीं है जो वचन को सुन रहे हैं पूरे भारत के विश्वासी भाई बहन अमेरिका के भाई बेहन गल्फ कंट्री के भाई बेहन और जिन इन प्रांतों से आप जुड़े हुएं उन सब से प्रभू क्या कहता है मैं इस नगर का आपके शहर का आपके गाउं का मैं इलाज करके उसमें रहने वाले निवासियों को छंगा करूंगा प्रभू के वचन प मेरा परमिश्व आपको आच्छूने वाला है विस्वास करिए प्रभू के वचन में उतनी सामर्थ है जितनी प्रभू में सामर्थ है जब प्रभू इस पृत्भी पर था उसने बड़े-बड़े आश्यर कर्म किये उसके जाने के बाद उसने वही सामर्थ आपको और संदेश चंगाई का संदेश सुनाओ मैंने तुमको अधिकार दिया जिस बिमार के उपर तुम हाथ रखोगे वह चंगे हो जाएंगे आज कोवीट के रेस्रिक्शन के कारण मैं आपके उपर हाथ रखकर दुआ नहीं कर सकता पर यदि आप अपना हाथ इस टीवी स्क्रीन इस फोन स्क्रीन के और बढ़ाएंगे पर मेश्वर के हाथ आपको चुएगा विस्वास के साथ आप अपने हाथ को बढ़ाएं आप वि इश्रमसी के हाथ जो खीलों से ठुके हुए थे प्रूस पर जो खीले उसके हाथों में ठुके हुए थे और जिसमें से लहू बहा वो लहू सिर्फ ना आपके पापों की चमा पर हमारे विमारियों की चंगाई के लिए भी है पर मेश्वर के बचन में लिखा है उसके कोड खाने से हम चंगे हो गए हैं चंगे हो जाएंगे नहीं पर चंगे हो गए हैं what God says with His stripes we are healed not may be healed not maybe but you are healed ये क्रूज पर प्रूरा किया गया काम है जिस प्रकार क्रूज पर परमेश्वर ने हमारे उधार हमारी नजाद हमारी मुक्ति के लिए पूरा काम किया उसी प्रकार उसने कलवरी क्रूज पर हमारे चंगाई के लिए पूरा काम किया है परमेश्वर के बचन में लिखा है उसने हमारी निरबलता को उसने हमारी कमजोरी को उसने हमा God that He ले दी, मैं तेरा चंगा करने वाला परमेश्वर हूँ, क्या परमेश्वर के कोई काम असंभव है, नहीं, कभी नहीं, कभी नहीं, चाहे आप बिमारी से तीन साल, दस साल, भीस साल, चालिस साल से क्यों न ग्रसित हो, आपकी बिमारी क्यों कुछ न हो, मेरा परमेश्वर आज आपको छूने जा रहा है, मेरा परमेश्वर आज आपको छंगा करने जा रहा है, प्रभू के वचन में, प्रभू के लहु में एक सामर्थ है, वो पुन इसकी डाटर याईर की बेटी जो मर गए थी उसी दिन पर मेश प्रभू इश्रु मसी ने उसको जिंदा किया ना इनकी विद्वा के बेटे को जब वे कबरिस्तान में गारने के लिए ले जा रहे थे प्रभू इश्रु ने रस्ते में उस अर्थी को छुकर कहा है जवान तो इस्व ने का यदि तू मुझ पर विश्वास करेगी तू बड़े काम को देखेगी इफ यू बलीब यदि तू विश्वास करेगी प्रभू एक ही काम करता है कई बार हम परमेश्व के वचन में पढ़ते हैं इस्व मसी कुछ गाओं में अपने चमतकार को ना कर सका क्यों बास नहीं सुनिल गामित कव श्वास नहीं विश्वास नहीं और किसी प्रभूदास का विश्वास नहीं पर आपकी चंगाई के विश्वास के You have to declare and proclaim from your mouth. विश्वास रखना बहुत अच्छा है. कई लोग अपने मन में, अपने हिर्दे में विश्वास को रखते हैं, पर उसको कारे रूप में परणित नहीं करते हैं. We have to exercise our faith by proclaiming God's word. यदि आप चंगाई चाहते हैं, तो आज आपका विश्वास है, कारे रूप में परणित होने पाए. मेरे पास एक अच्छा आइफोन है. इस आइफोन को यदि एक्टिवेट ना करूँगा, ये फोन कोई कामता नहीं. एक बच्चे का खिलोना के समान है. इस आइफोन को एक्टिवेट करने के लिए, कोई फोन कमपनी के साथ इसको एक्टिवेट करने के बाद ही, मैं इस फोन को यूज़ कर सकता हूँ. उसी प्रकार विश्वास अच्छा है, पर इस यदि विश्वास को आप कारे रूप में परणित ना लाएंगे, वेवारिक रूप में नहीं लाएंगे, आपके विश्वास से कोई फादा नहीं, आप दिन प्रदे दिन कई विश्वास की पुष्टक पढ़ सकते हैं, आप विश्वास के संदेज सुन सकते हैं, आप विश्वास के बारे में प्रचार कर सकते हैं, पर वो विश्वास मुर्दा है, faith without work is dead कार बिना विश्वास मुर्दा है प्रभू आज हमारी साहता करे कि हमारा विश्वास बढ़ने पाए विश्वास कैसे बढ़ेगा परमेश्वर के वचन में लेखा है विश्वास सुनने से और सुनना परमेश्वर के वचन से होता faith comes by hearing and hearing by the word of God आज जब आप प्रभू का वचन इस वचन को सुन रहे हैं ये आपके अंदर आपके भीतर आपके मन में विश्वास को बढ़ाने पाए चेलो ने प्रभू से कहा प्रभू मेरे विश्वास को बढ़ा एक पिता जो अपने बेटे को इश्व मसी के पास लेका है उसने का प्रभू मैं तुझ पर विश्वास करता हूँ मेरे विश्वास को बढ़ा और मेरे सारे संदेग और डाउट को दूर कर मेरे अंदर जो आविश्वास है उसको दूर कर आज आप प्रभू से कहे मेरे आविस्वास को मेरे संदे को दूर कर मैं तुछ पर विस्वास करता हूं मैं तेरे वचन पर विस्वास करता हूं मैं तेरे लहू पर विस्वास करता हूं मैं तेरी पुनुर्थान की सामट पर विस्वास करता हूं मैं आज प्रभू का जीविद वचन आपके लिए प्रशार कर रहा हूं और मेरे वचन के प्रशार जो प्रभू का वचन है इसके सुनने से आपके जीवन में एक महान खाम होने पाए जैसे मैंने आपको बताया टेलिवीजन के द्वारा हजारों लोगों तक प्रते दिन मैं पहुंच रहा हूं प्रभू का महान संदेश लेकर कई बार दीवी के वचन सुनकर लोगों ने चंगाई प्राफ की हजारों की संख्या में सैंकडों की संख्या में लोगों ने गवाई हमारे पास देजी कैसे परमेशन ने उनके जीवन में परिवर्तन लाया कैसे परमेशन ने उनको पून चंगाई दी उनका वेपार जो ठप हो गया हैं उसके सामने कहें कहिए प्रभू मैंने सब कुछ किया मैंने बड़े-बड़े अस्विक्ताल में इलाज किया मैंने कितनी दवाईया खाई कितने मलहम किये कितने आपरेशन करा हैं कोई छुटकार है नहीं पर मेरे पास आज खुशी का संदे से प्रभू आज आपको चुने जा रहा है प्रभू आपसे कह रहा है मेरे लिए कोई काम अकठिन नहीं देस नथिंग इंपॉसिवल फर मी आई विल डू दम मेरेकल फर यू मैं तेरे लिए आज एक चमतकार को करने जा रहा हूं विस्वास के साथ अपने हाथ को बढ़ाएं अपने हाथ को बढ़ाएं अपने हाथ को उठाएं और क्रूस की और बढ़ाएं असमानता को उठाएं प्रभू से कहिए प्रभू मेरे हाथ को में तेरे पास मेरे हाथ को चुप मुझे चंगा को चुआ जैसे उसने वस्तर को चुआ प्रभू के अंदर से एक सामर्थ निकली प्रभू के चेलों ने उस बहन को नहीं चुआ प्रभू ने उसको देखा भी नहीं पर वो पीशे से आई और प्रभू के वस्तर को चुई जैसे उसने वस्तर को चुई प्रभू ने कहा मेरे मुझे चंगाई की जरुवत है आज मैं प्रभू को छूंगी अंदा बरती में उसने क्या कहा है दाउत की संतान मुझ पर रहम कर चेलों ने कहा तुछ चुप रहे हैं इसु बहुत बिजी है वो बड़े काम के लिए जा रहा है उसने फिर जोर से चिला है जब लोगों ने से कहा तुछ चुप रहे हैं वो आंदा जोर से चिला है ए दाउत की संतान मुझ पर रहम कर क्या आप आच चिलाने के लिए तैयार हैं क्या आप रोने के लिए तैयार हैं क्या आप पुकारने के लिए तैयार हैं उस बरती मुझ के समान आप भी पुकार हैं है प्रभू मुझ करेगा वह हम पढ़ते हैं यर्मिया तेटीस उसकी च्छट में आयत का दूसरा भाग पहले भाग में चंगा दूसरी भाग में क्या लेका है मैं उन पर पूरी शांती और सचाई प्रगट करूंगा तीसरी बाद वह हमें पूरी शांती देगी आज विशमें लोग अशांती स भरे हुए हैं सब दूर भै आतंग तनाव स्ट्रेस टेंशन भरा हुआ है लोग के अंदर एक भै है वी एर ग्रिप अंडर दा पावर फियर लोग इतने जारा भैबीत हैं कि हम एक दूसरे से मिलना नहीं चाहते हैं कि कल को हमेंज क्या होगा यह कोविड हमारे घर में घु हमको डिस्टेंस दूरी रखना जरूरी है हमको मास रखना जरूरी है पर मैं आप से कहना चाहता हूं मास आपको शांती नहीं देगा सोशल डिस्टेंस आपको शांती नहीं देगी दवाई और इंजेक्शन वैक्सीन आपको शांती नहीं देगी शांती खेवल शांती का प सकता है आज पूरे विश में अशांती फैले हुए है घरों में अशांती टूट फूड विवाब बंदन टूट रहे हैं माता-पिता का संबस में लड़ रहे हैं और बच्चे-मा-बाब के साथ लड़ रहे हैं, कलीसियां चर्चस के अंदर लड़ाई चल रही है, गाहुं में, शहरों में, समाज के अंदर लड़ाई चल रही है, एक दीज, दूसरे देश से लड़ाई करने के लिलता », सब जगे आतंग फैला हुगा, कौन संती ले को नहीं ला सकता वे कहेंगे हम शांती लाएंगे पर सब जगे आशांती है लोग सांती से सो नहीं सकते लोग पिल से लेकर सोने की कोशिश कर रहा है पर डर है कल को रात में कौन घुसकर आएगा कौन हमारे घर में आकरमन करेगा कौन हमारे बच्चों के उपर आकरमन करेगा कौन हम जब डिराइव कर रहे हैं, कौन हमसे मार के एक्सिडेंट में हमारा जीवन समाप्त करेगा, कौन हमार उपर बंदुख चिलाएगा, शांती नहीं, शांती नहीं होने के कारण क्या है, तनाव, आतंक, अशांती फैल रही है, पर पभू क्या कहता है, मैं उनको पूरी आदी नहीं, पूरी सांती, कंप्लीट पीस आया मिलगी, यह उना चवदा मैं जाना के पहले इस दुनिया से प्रभू ने क्या, I give my peace, मैं तुमें अपनी शांती देता हूं, I leave my peace with you, मैं अपनी सांती तुमारे साथ छोड़ कर जाता हूं, वो सांती देना वाला परमिशर, आज आपको शांती देगा, आपका मन, आपका मस्तिष, आपका हिर्द, अशांत है, पर प्रभू आज आपको शांती देना चाहते है, एक कंप्लीट पीस, क्या आप उस पर विश्वास करेंगे, जो बात असंभा है, जिन घरों में तनाव और लडाई जगड़ा हो रहा है जिन कलीसियों में लडाई चल रही है, जिन देशों में लडाई और तनाव बढ़ रहा है, उनको कैसे होगा, जर्माया 33.9, यर्मिया 33.9 में क्या लिखा है, क्योंकि वे सब भलाई के काम सुनेंगे, जो मैं उनके लिए करूँगा, प्रभू कह करता है, मैं शांती और भल और स्तूती और सोभा का कारण हो जाएंगे, यह प्रभू का वचन है, जेकर थामस का नहीं, योन्नो का वचन नहीं, प्राइम मिनिस्टर का नहीं, प्रेसिडेंट का नहीं, प्रभू इशु मसी स्वाइम करता है, मैं तुमको शांती दूँगा, चोती बात, हम कर दूँगा, आज दुनिया में जो सुनसान बिरानी पाई जाती है, उसको प्रभू फिर से बहाल करना चाहता है, वो उसको जो कत्यों करना चाहता है, यदि आप उससे प्रात्मा करेंगे, इसलिए वो कहता है, मुझसे प्रात्मा कर, मुझसे प्रात्मा कर, मैं तेरे लि कोविड ने जितना उजाड लेकर आया आज सारीरिक संकट से बढ़कर मानसिक तनाव mental sickness लोगों के अंदर है आज कितने लोग आत्मात्या कर रहे हैं पिछली सप्ता दो भाईयों ने केरल में घर के अंदर आत्मात्या कर ली क्योंकि इनके पास इतना बड़ा आर्थिक संकट कितने लोगों ने suicide किया घर में पैसे नहीं खाने के लिए भोजा नहीं काम नहीं बिजनस बंद है सब जगे सुनसान वीरान अमेरीका शेहर जो दुनिया का बहान शेहर आज कितनी दुखाने बंद पड़ी है मौल आदा मौल बिलको ठंडा पड़ा है सुनसान वीरान उसक सब जगे डर आतंग सुनसान पन है प्रभू कहता है मैं उनको जियों कत्यों कर दूँगा यदि वह मिस से प्रात्ना करेंगे यह बात जो असंबाद दिख रही है दो साल हो गया कोवीड को और फिर से जो तीसरी लहरारी किसी को नहीं मालूँ कब और जाएगी पर मैं आप से कहना चाहता हूँ यदि हमको इससे छुटकारा चाना है यदि हम चाते प्रभू हमको छुड़ाए हमारे परिवार को छुड़ाए हमारे चर्ष को छुड़ाए हमारे गाहु नगर को छुड़ाए हमारे देश को छुड़ाए और पूरे विश्च को इस महामारी संकर से छुड़ाए उसके लिए आपको और मुझे को प्रात्मा करना है उसके लिए हमको प्रभू की और फिरना है नामधारी मसीज के नाम से नहीं पर एक सचे मसीज के रू प्रभू कहता है मैं तुमारे सुनों गाल आंडू मिए मुझे पुकार मुझे पुकार मैं तुझे उत्तर दूँ का आज प्रभू आपको उत्तर देने पाए आज प्रभू आपकी जीवनों में परिवार में एक माहान काम करने पाए उसके बाद क्या होगा अनैदर गुड प्रभु कवचन कहता है यर्मिया 33 ग्यार्मियाद में इनी में हर्ष और आनंद का सब्द दुले दुलिन का सब्द सुनाई देगा हमारे घरों में, हमारे गावों में, हमारे शेहर में, हमारे देश में, हमारी कलीसे में हर्ष और आनंद का सब्द, हर्ष और आनंद की घुशन, हर्ष और आनंद का जजेकार की ध्वनी होने पाए, अज सब जगे कराना है, कितने घरों में जब मौत आई, उनके प्रिये जन, उनको छोड़ कर चले गए, हमने देखा है, लोग कैसे जोर जोर कर, छाती पीट कर रो और लेर ने सबके अंदर एक धैर उत्पन किया और कोवीड ने कई घरों में रोने का सब्द ले आया, प्रभू केहता है, मैं फिरसे सब को बहाल कर दूँगा, जहांपर रोने का सब्दा, जहांपर उदासीती, वहाई पर हर्ष और आनंद का सब्द है, दुले अदुलिन का शब फिर से साधियों में जैजेखार और महुष्वाम जाएगा प्रभू के वचन में लिखा है से ना होकर यहवा का धन्यवाद करो क्योंकि यहवा भला है यहवा क पास आज प्रभू को देने के लिए क्या है प्रभू के वचन इब्रानी 13 में लिखा है प्रभू हमारे ओठों के बलीदान को चाहता है इस तूती रुपी बलीदान को पुराने निया में हम पड़ते हैं जब लोग आते थे मंदिर में बलीदान चड़ाने के लिए उनके पा हमको डव को लेकर आने के जरूरत नहीं पर हम सिर्फ अपने आपको लेकर आए ओठों का बलीदान जिससे वो प्रसन होता है मेरा परमेश्वर आपके स्तूति रुपी बलेदान ओठों के बलीदान से खुश होता है क्या आपको बलीदान प्रभु को चड़ाएंगे बजान 188 में लिखा है शाट ओ की दहनी होना है एक जेजेकार की दहनी होती है हम गीत कारों को लेकर आते हैं वो गीत गाते हैं हम बैठके सुनते हैं उसके बाद सब्धप गाने वाला गाता है जोर से ताका से उमयारी ताली ficar और आपको भरनाच चाथ है काइसे उसके महान कामों के दवरा आप इतने वर्दान देगा आपके जीवन में आपके परिवार में एक महन परिवर्दन He will turn around everything in your life आपके शहर में आपके गाउं में परमेश्वर एक परिवर्तन लाना चाहता है कि आप उस बात तो इस फास करते हैं कि प्रभू उस महान काम को करने जा रहा है अंधर impossible thing परमेश्वर का बचन क्या कहता है 33, 14 जरमाया 33, 14 देश ऐसे दिन आने वाले हैं कि जो कल्यान का वचन मैंने इस्राइल और यहुदा के घराने के लिए कहा है उसे मैं पूरी करूँगा जो कल्यान के वचन मैंने इस्राइल इस्राइल और यहुदा के जगे आप लिखे जो मैंने कल्यान के वचन गुजरात कन्यान के वचन आंद्रा कन्यान के वचन मद्द प्रदेश भारत के लिए विस्वासियों के लिए चर्चस के लिए ताहा है उसको मैं पूरी करूंगा प्रभू जो वचन कहता है उसको पूरी करने वाला है उसके एक एक वाइदे आप के लिए और मेरी लिए पूरे होंगे यह परमेश्वर का जीविद वचन है, यह मैं कोई कहानी की पुस्तक नहीं, कोई स्टोरी बुक नहीं, कोई उपन्यास नावल्स के बात नहीं कह रहा हूं, मैं परमेश्वर का जीविद वचन की घुशना कर रहा हूं, और प्रभु ईशुमसी कहता है, मैं अपने वचन को प पूरा करूंगा मैं कलियान और कुशल्टा संपंता और समर्दी तुमारे जीवनों में तुमारे परिवार में तुमारे व्यपार में तुमारी कलीसिया में तुमारे गावों में तुमारे शेहरों में तुमारे देश में लेकर आऊंगा उसको मैं पूरा करूंगा यह बात इथार्थ है, बिल्कुल सच है, COVID के द्वारा हमने सब कुछ खो दिया, कितना नुक्सान है, हमारे घरों में, हमारी संपत्ती का, हमारे स्वास्त का, हमारी मन की सांती का, कलीसियां बंद पड़ गई हैं, और अभी जो खुली है, वो फिर से बंद हो जाएंगी, पर पबु कह है, मैं तुमको संपन्ता, सम्रदी, कल्यान और कुशलता दूगा, मैं एक महान चमतकार तुम्हारे जीवन में करने जा रहा हूं, क्या आप उस बात के लिए तैयार है, प्रभू से मिलने के लिए तैयार है, उसके चमतकार को वो आपकी जीवन में करने पाए, साथवी बात, हम पढ़ते हैं, तैयंटीस उसकी कीशवी आएद, यर्मिया 33-21 प्रभू कहता है, जैसे है कास की सेना की गिंती, और समुंदर के बालू के किनकों का परिमान नहीं हो सकता, उसी प्रकार मैं अपने दाउस, दाउद के वंश, और अपने सेवकों लेपियों क बढ़ा कर अंगिनित कर दूँगा, uncountable and unmeasurable, साथवी बात, अंगिनित और आप परिमानित आशी से, जिसको आप माप नहीं सकते, you cannot measure, पर मेश्वर आप के लिए, what he is going to do, you cannot measure, and also you cannot count, उसको आप गिन नहीं सकते, वो कहता है, जैसे अकास के तारे, अकास की सेना, और नब्दस ही, कौन समुंदर की बालू को गिन सकता है, दुनिया का कोई साइन्टिस ने गिन सकता, दुनिया कोई अविश्कार, आज कई तारों को गिना है, मनुष चंद्रमा में और विविन गरहों में पहुंच लिया, पर लाखों लाखों की संक्या में ऐसे ग्रहें और तारे गन हैं, जिनके पास बनुष कोशिश करेगा भी तू पहुंच नी सकता, इतने तारें हैं जिनको आप गिन नी सकते हैं, पर परमेश्वर के बचन कहता है, वो हर एक तारे को नाम से बुलाता है, उसने हमारे सिर के बालों को गिन के रखा, मेरा बाल काटने वाला, मे कितने बाल मेरे सिर से गिरते हैं जब वो बाल को काटता है पर परमेश्वर आपके बाल को गिनके रहा है एक एक बाल जब आपके सिर से गिरता है उसकी गिनती भी उसके पास है और कितने शेश रहा है उसकी भी गिनती उसके पास है बिना उसके जाने हमारे शरीर से कोई भी ह दावत के ज़ेगे आप लेखिए जेकब थामस का परीवार, जेकन थामस की कलीसिया, जेकन थामस की सिवकाई, अपना नाम बार्ट पढ़िए, सुनिल गमथ का परीवार, सुनिल गमथ का वंच, पास्ठर भी ये इप्रहाम का वंच है, उन्हों ने गाइबार, पताया मुझे मुझे मालूम है कई बार वे कई संकर आर्थिक संकर से गुजरे खाने के लिए भोजनी था बच्चों के लिए पहने जूती नहीं थी एक बार सैक्ल में पास्टर जा रहे थे उनका बच्चे के साथ रास्ते में वो जूती गर गई एक चप्पल लेकर घर में उनके पास पैसे नहीं था उस समय 5 रुपे भी कि उसको जूती ले कर दें। पर आज परमेशन ने उनके उसी बेटे को इतनी आशिज दी। दुबई में एक महान काम कर रहा है। । याज़ का आशिस वो की और मेरे जीवन में करेगा अट्धाए हमारे माता पिताओं ने हमारे दादा दादी नाना नानी ने जो संकर दुख परभु के लिए उठाया आज हम जो उनकी संतान और हमारी जो संतान है वो जो आशिसों को महसूस कर रहे है प्रभू की करुणा है प्रभू की करुणा है हमने कभी भीक नहीं मांगा मैंने आज तक नहीं देखा प्रभू का वचंद कहता है I am not seen righteous forsaking a begging for bread मैंने धर्मी को कभी भीक मांगते नहीं देख उसकी संतान को भीक मांगते नहीं देखा यदि आप धर्मी हैं और आपने धर्मी के जीवन बिताया और प्रभू की सेवा की सचे मन के साथ शायद कुछ दिन के लिए कुछ हफतों के लिए कुछ मेहनों के लिए आपको आर्थिक संकार में भी कुछ वर्सों के लिए पर प कभी कभी तेरा हाथ नहीं छोड़ूंगा तेरा नहीं तेरे बच्चों का तेरे नाती पोतों का भी मैं ध्यान करूंगा उस विद्वा बेहन ने जब प्रभू के दा से एलिया की सायता की क्या हुआ प्रभू ने ना सिर्फ उसके लिए पर उसके बच्चों के लिए पूरे को संभाव में परनित करने वाला हम जब किसी को कुछ देते हैं थूफ लगा कर देखते हैं चिपक को कोई नोट तो नहीं चलाए दुखे से पर प्रभु जब हमको आशिश देता है बेपरिमान आप परमपार आशिश परमेश्व के पचरम लेका है मैं दबा दबा कर हिला हिला कर उनकी गोद में भर दूंगा I will pour in their lap परमेश्वर ऐसा देता है गिनके नहीं कंजूसी से नहीं कई लोग कंजूसी से देते हैं प्रभु के भवन में आते हैं एक रुपे का दान पांच रुपे का दान दस रुपे का दान पर प्रभु जब देता है चपर फाड़ कर देता है He will open the floodgates of heaven and pour His blessing in your house ये बात असंभा है पर पभूस संभा करने जा रहा है आपके लिए आपके परिवार के लिए आठी बात और उसको सुनकर हम यहाँ पर समाप्त करेंगे हम परमेश्वर की प्रजार ठहरेंगे और वो हमारा परमेश्वर ठहरेगा जरमाया 32, 32 वा धाय उसकी 38 से 40 वी आयत पर 38 से 40 आयत महाप्त लेका है हमारा और हमारे वन्ष का भला हमारे साथ परमेश्वर की एक नहीं वाचा कि वो हमको कभी नहीं छोड़ेगा सदे उसकी पुस्तिती हमारे साथ हमारे परिवार के साथ हमारे बच्चों के साथ रहेगी और हमको पुनार स्थापित करेगा 41 आत में लेखा है मैं तुम्हें पुनार स्थापित करूंगा असंभा को संभा में परनित करने वाला परमेश्वर आज आपके लिए प्रभू यावा कहता है जैसे हमने 32 सतर में में लिखा है तेरे लिए कोई काम कठिन नहीं 32 सताइस में प्रभू कहता है मैं सब प्राणियों का परमेश्वर यावा हूँ क्या मेरे लिए कोई काम कठिन है मेरे परमेश्वर के लिए मेरे प्रभू के लिए कोई काम कठिन नहीं There is nothing impossible or too hard for the Lord. It may be hard or it is hard for us. हमारे लिए असंभाव है कटिन है, पर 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 आज आपसे कह रहा है, मैं तेरी सारी असंभाव को दूर करूँगा. पहली बात, परभू हमारा धर्रम और पाप से शुटकारा मुक्ती देगा. First thing, God will forgive us. दूसरी बात, वो हमको चंगाई देगा. God is going to heal us. चाहे आपकी क्रोनिक बिमारी क्यों न हो, वो आपको चंगाई देगा. तीसरी बात, He will give us complete and full peace. वो हमको पूरी शांती देगा. परमेश्वर की सांती, आज आपके घरों में परिवार में आने पहें. चौती बात, वो सुनसान उजाड विरान को फिर से बहाल जियों कत्यों कर देगा. He will bring back everything like it was before. पाच्वी बात, हमारे घरों में, गाओं में, शेहरों में, देश में, कलिश्चाओं में, हर्स और आनन्द का सब्द. गोशना, जैजेकार की धोनी फिर से सुनाई देगी. पर में सक्रबचन कहता है, इनी में में हर्ष और आनन्द का सब्द, दुले और दुलिन का सब्द है, क्योंकि योवा भला है, उसको धन्यबाद करो. छट्वी बाद, कलियान और कुशलता को, संपंता सम्रदी को प्रभू हमारे पास लाना चाहता है, सात्वी बाद, हमको अंगिनित और अर आपर मानित, अनमेशरबल, जिसको कि आप माप नहीं सकते, ऐसी आशित प्रभू हमको देना चाहता है, और वो हमारा परमेशर होग हम उसकी प्रजाब बहनेंगे, He will be our God, कि आप परमेशर की ओर फिरने के लिए तयार है, will you turn back to God, कि आप परमेशर की ओर फिरेंगे, कि आप उससे आज प्रातना करेंगे, प्रभू कहता है, मुस्स से मांग, मुस्स से मांग, मुझे पकार मैं तेरी सुनूंगा, और जो बा चाय कोई भी भी मारी क्यों नहों, आपका चाय कोई भी संकट क्यों नहों, आपका व्यक्तिगत समस्या, आपके परिवार की समस्या, आपके समाज की समस्या, आपकी चर्च कलीसिया की समस्या, आपके गाउं शहर की समस्या, आपके देश की समस्या, सबसे बढ़का पूरे तुने आज अपने वचन के द्वारा हम में से प्रतेक से बात किया तुने मुझसे बाला और मेरे द्वारा तुने अपने लोगों से बोला हमारी तुछ से बिंती है तेरा वचन आज उनके मनों में उनके हिर्दों में एक विस्वास को उत्पन करने वा है प्रभू मेरी तु पूरी च्छ चंगाई दे पूरा छुटका रहा, पूरी श्गाइरा पूरा बहाल, पूरा कलियान, पूरी समर्दि तू वापीस लेकर ओ, हमारे जीवनोंों में, हमारे परिवारों में, हमारी कलीसियां में, हम तेरे महान काम को देखने पाएं. ब्लस फेलोशिप चर्च के लिए तरह धने बाद हो, पासर सुनिल गामेत के लिए धने बाद, उनके परिवार के लिए धने बाद, जितने लोग आज जूम मीटिंग में और फेस्बुक में जुड़े हुए हैं, सबको तु आशीज देव, इस मीटिंग के बाद जब वीडि के साथ बोले, आमीन, आमीन, ओवर टू पास्टर सुनिल, पास्ट प्रभुगराज, आप आगे से लेख देजिए, अमेन, अमेन, तैंक यू सर, बहुत बहुत धन्यवाद, फिर से दूसरी रात हमारे साथ बचेने,